नमस्काल दोस्तों आप सभी का दाहिस्सी यूटूब चैनल में मैं मिकास शेकर हादिक स्वागत करता हूँ दोस्तों 2020 हमारे लिए बेहद दुगदाई रहा है इस वस खेलों की रिकार्ट तूटने के वज़ार मृत्तिव के रिकार्ट तूटे हैं जो हमें बेहद खेट पहुचाता है तो दोस्तो वैसे कुछ खेल ऐसे भी हुए हैं जिनमें ऐसे रिकॉर्स टूटे हैं जो उनकी इस थापना से अब तक कभी नहीं टूटे थे तो आज हम उन्ही रिकॉर्ट की बात करने जा रहा हैं तो आईए वीडियो की सुरात करते हैं दोस्तों अगर मैं आपसे पूछू कि दुनिया में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला खेल कौन सा है तो आपके मन में अलग-अलग खेलाएंगे कोई सोचेगा क्रिकेट, कोई कवर्डी, कोई होपी लेकिन मैं आपको बता दूँ कि दुनिया में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला खेल है फोटबॉल अब आप कौन से खेल को पसंद करते हैं हमें कमेंड में जरूर बताएं तो दोस्तों जो चैंपियन्स लीग है वो फोटबॉल से रिलेटेट है और जब चैंपियन्स लीग की बात होती है तो जर्मन कलब बायान म्यूनिक को भी नहीं भूल सकते हम क्योंकि जर्मन कलब बायान म्यूनिक ने येवरोपियन चैंपियन्स लीग का खिताब जीत लिया है और इसके सभी 11 मैचों को जीतने वाला एक मात्र कलब बना है जर्मन बायान म्योनिक लब 223 अगस्त 2020 को final मैच हुआ और वो मैच हुआ जर्मन बायान म्योनिक लब और Paris Saint जर्मन अर्थार्ट PSG के मद्दे और इस मैच में जीत हुई जर्मन बायान म्योनिक लब और इस लीग के सभी 11 मैचों को लगताल जीते जाने वालम एक मातर क्लब बना जर्मन बायान म्योनिक लब और म्योनिक क्लब ने छटवी बार इस लीग का किताब अपने नाम किया दोस्तों म्योनिक की तरफ से किंक्सले कॉमांग ने 59 मिनट में हेडर से गोल किया और दोस्तों आपको बता दू कि 500 गोल करने वाला इस लेग में 500 गोल करने वाला ZL Magic और बासी लोना के बाल तीतर कलब बना Bayern Munich Club तो दोस्तों ये हुई जर्मन Bayern Munich Club से जुड़ी वाते जर्मन Bayern Munich Club ने फुटबाल के इतिहास में कैसा रिकॉर्ड कायम कर दी लिया जो सायद कभी तूट सके उसने लीक किस सभी मैचों को जीता जो एक असंभव कारे है और दोस्तों असंभव तो वैसे कुछ नहीं होता और ये रिकॉर्ड जरूर तूटे ऐसी हमारी कामना है और अंत मैं गोस्वामी तुलसिदास की एक बात दोराना चाहता हूँ दोस्तों जो सम्मान पाना चाहता है कुछ बाते इस तरह हैं कि जो सम्मान चाहता है सम्मान चाहने वाला व्यक्ति मांग नहीं सकता सम्मान चाहने वाला व्यक्ति मांग नहीं सकता और मांगने वाले का सम्मान नहीं रह सकता तो दोस्तो बस इसी तरह की बातों के साथ मैं लेता हूँ अलविदा मिलते हैं आप सब इस अगले वीडियो में जै हिंद